हेलो दोस्तों, जय माता दी, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, अगर आप भी पहली बार अहोई अष्टमी का व्रत शुरू करने वाली हैं या करने की सोच रही हैं तो व्रत कैसे उठाएँ, किन नियम नियमों का पालन करना पड़ता है, किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है इस व्रत को चालू करने से पहले। वैसे तो देखिए, मैंने सारी वीडियो एक एक करके डाल दी हैं, संपूर्ण जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, लेकिन मेरे पास उसके बावजूद भी बहुत सारे कमेंट ऐसे आ रहे हैं कि मैम हम पहली बार व्रत कर रहे हैं, कैसे उठाएँ, क्या माता की माला पहने, कलश में क्या भरें, कितने कलश लें, इस तरीके के कमेंट आ रहे हैं। तो हर किसी को जवाब देना पॉसिबल नहीं हो पाता कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो आज मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ जल्दी से एक वीडियो शेयर कर दूँ। तो फ्रेंड जल्दी से मैं बता देती हूँ आपको। तो देखिए, सबसे पहले आप अगर आप व्रत उठाने जा रही हैं पहली बार तो आपको क्या करना है, आप जैसे भी व्रत उठाएंगी पहली बार, जैसे भी शुरू करेंगी, जैसा भी संकल्प लेंगी ना, वो आपको हमेशा करना होगा। ये व्रत दो तरीके से उठाए जाते हैं। देखिए, एक तो आधा दिन का उठाया जाता है, एक पूरा दिन का। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सुबह से अपने रात से बारह बजे से नियम चालू कर देते हैं, मतलब पानी वानी पीना बंद कर देते हैं। ये व्रत ना बच्चों के लिए रखा जाता है और हर वो महिला रख सकती है जिनके संतान हैं वो भी, जिनके संतान नहीं है वो भी संतान प्राप्ति के लिए रखती हैं, और जिनके संतान है वो लंबी आयु के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अच्छे भविष्य के लिए अपने बच्चों के व्रत रखती हैं, और जिनके बेटियाँ हैं वो अपने बेटियों के लिए इस व्रत को रखती हैं। तो हर महिला इस व्रत को रख सकती है शादी के बाद, ठीक है। तो ऐसा इसमें कुछ नहीं है कि ये नहीं कर सकती, वो नहीं कर सकती, जिनके संतान नहीं है वो नहीं कर सकती, जिनके बेटी नहीं है, बेटियां हैं वो नहीं कर सकती, इस व्रत को सभी कर सकती हैं, ठीक है। तो ये तो कंफर्म हो गया कि सभी इस व्रत को कर सकती हैं। दूसरी बात, आपको ये व्रत कैसे उठाना, तो देखिए इस व्रत को दोपहर तक भी आप रख सकते हैं। अगर आप पूरा दिन निर्जला नहीं रह सकते, कोई प्रॉब्लम है, तो आप दोपहर में तीन बजे के आसपास कथा सुन लें अहोई माता की। कथा सुनने के बाद आप सूरज को अर्घ देके आप अपना व्रत का पारण कर सकते हैं, ठीक है। इस व्रत में खीर नहीं बनाई जाती, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। देखिए हमारे यहाँ खीर नहीं बनाई जाती, हम दूध की कोई चीज़ नहीं बनाते इसमें। और आप ना अपना व्रत का पारण कर लें। और भोग में आप हलवा बना सकते हैं, सब्जी, पूड़ी और मीठे पुए होते हैं, उसमें सिंगाड़े होते हैं भोग में। तो ये सारी वीडियो ना मैंने अपलोड कर दी है अपने चैनल पे, आप जाके देख सकते हैं। तो ये सब चीज़ें बनाई जाती हैं। अगर आप पूरे दिन का व्रत करने वाले हैं, पूरा दिन का सोच रहे हैं करने की, तो पूरा दिन के करिए। देखिए हमारे यहाँ तो पूरा दिन का होता है तो हम वैसे ही करते हैं। तो पूरे दिन के व्रत में आपको क्या करना होता है, दोपहर में कहानी सुननी होती है, फिर सूरज को अर्घ देने के बाद आपको शाम को छः से साढ़े पाँच से छः या साढ़े छः के बीच में आपको तारों को अर्घ देना होता है। जब भी तारे नज़र आएँ आप पूरी तैयारी पहले से करके रख लें, पूजा पाठ वगैरह कर लें अपनी शाम की, अहोई माता की पूजा जो होती है ना विधिवत, वो पूजा कर लें। उसके बाद आपको तारों को अर्घ देना होता है शाम को। तारों को अर्घ देने के बाद तारों की पूजा के ऊपर वीडियो भी मैंने अपने चैनल पे डाल दी है, आप जाके देख सकते हैं। तो तारों की पूजा करने के बाद अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। और इस व्रत में देखिए ना तो सुई धागा चलाया जाता पूरा दिन, सुई धागा आप नहीं चला सकते। जैसे कोई कपड़ा सिलने बैठ गए, खाली हैं तो चलो कपड़े सिलने बैठ गए, या कोई पौधा साफ़ कर रहे हैं, मट्टी खोद रहे हैं, इस तरीके से नहीं करना आपको, ठीक है? कोई कपड़ा नहीं काटना कैंची से। देखिए सब्ज़ी तो हम काट सकते हैं क्योंकि वो तो हमारी मजबूरी है, वो तो हमें करना ही पड़ेगा, ठीक है? तो वो मजबूरी है, सब्ज़ी तो हमें काटनी पड़ेगी ही। लेकिन जैसे कपड़ा काटना, सुई धागा चलाना, मट्टी खोदना, इस तरीके के काम आपको बिल्कुल नहीं करने व्रत वाले दिन। और देखिए अगर आपका एक बेटा है, चाहे दो बेटे हैं, चाहे तीन बेटे हैं, कलश आपको एक ही रखना होगा जल वाला। और जो मिट्टी का कलश होता है ना, दो कलश रखने होते हैं, एक अर्घ देने के लिए और एक दिवाली तक रखने के लिए। जो अहोई माता का कलश होता है ना, वो सब हम स्थापित करते हैं और वो दिवाली तक रखा जाता है। अहोई अष्टमी वाले दिन से दिवाली तक, मतलब पूरा एक एक हफ़्ते तक उस कलश को रखा जाता है और उसी जगह पे हमें चौकी लगानी चाहिए जिस जगह पे हम दिवाली की पूजा करने वाले होते हैं। और बहुत सारे लोग ना उस कलश को या तो दिवाली वाले दिन या दिवाली से अगली बड़ी दिवाली वाले दिन स्नान कराते हैं बच्चों को। और जिनके बच्चे नहीं हैं वो उस जल का क्या करेंगे? देखिए जिनके बच्चे नहीं हैं वो उस जल से खुद ही स्नान करें। जिनके भी बच्चे नहीं हुए, पहली अहोई अष्टमी है, आप बच्चों के लिए कर रहे हैं तो उससे खुद ही स्नान कर ले, अपने हस्बैंड को भी थोड़ा सा डाल दे नहाने के पानी में। वैसे हस्बैंड के लिए ना आ, उनकी मम्मी माँ ही रखती हैं, जो आपकी सासू माँ है वही रखेंगी जल, क्योंकि वो भी व्रत रखती होंगी तो वो भी रखेंगी। नहीं तो आप अपने उस पानी से आप खुद ही नहा लें, आपके बेबी हो तब आप बेबी को नहलाएँ। उस जल का ऐसे ही यूज़ किया जाता है। और जो थोड़ा बहुत आप करना चाहते हैं, ज़्यादा करो तो घर में पूरे में छिड़क दो, ठीक है, अहोई माता का जल को। और इस तरीके से उस जल का यूज़ होता है। उस जल को अर्घ में नहीं चढ़ाया जाता। बहुत सारी महिलाएँ क्या करती हैं कि जल चढ़ा देती हैं, जो अहोई माता के पूजा में जल स्थापित, कलश स्थापित करती है ना मिट्टी वाला, उसको जल को तारों को अर्घ दे देती हैं, फिर बाद में भर के रख देती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना। जिससे हम पूजा करते हैं ना, जिसको हम पूजते हैं, उसको दोबारा खाली नहीं करके भरना नहीं है, उसी को हमें दिवाली तक रखना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और कलश मिट्टी का एक ही रखा जाता है दिवाली तक, दो कलश नहीं रखे जाते दिवाली तक। अगर आपको फिर भी दो कलश दिवाली तक रखने हैं तो आप एक अनाज का रख सकते हैं, जैसे गेहूँ या चावल का भर के रख सकते हैं। लेकिन जो गेहूँ और चावल का अनाज वाला जो कलश होता है ना, उसको हमें किसी को दान देना होता है और दूसरे कलश से स्नान करना होता है, जल वाले कलश से। और धान वाला अनाज वाला जो कलश होता है ना, उसको दान करना होता है कुछ दक्षिणा देके किसी भिखारी को या किसी ज़रूरतमंद को, ठीक है। इस तरीके से व्रत किया जाता है। तो पहली बार आप जैसे व्रत उठाओगे ना, जैसे शुरुआत करोगे वैसे ही आपको करना पड़ेगा। ये व्रत निर्जला होता है, इसमें पानी तक नहीं पिया जाता। तो जैसे करवा चौथ का व्रत करते हैं ना, वैसे ही सेम तरीके से भी यही व्रत होता है। बस इसमें हमें एक तो करवे नहीं बदले जाते और इसमें जो है ना, जैसे सामान बायना वगैरह देते हैं वो भी दिया जाता है सास को। और श्याऊ माता की माला अगर आप पहनना चाहते हैं तो पहनिए, अगर आपके घर में पहनते हैं, अगर आपने शुरुआत में पहनी है तो आप फिर हमेशा डालोगे मोती, और नहीं तो कोई बात नहीं, आप बिना माला के भी पूजा कर सकते हैं। हमारे यहाँ माला नहीं डाली जाती, लेकिन मेरे मायके में माला डालते हैं, लेकिन ससुराल में नहीं तो मैं भी नहीं डालती माला। तो आप अगर बिना माला के भी पूजा करना चाहती हैं, बिना माला डाले तो कर सकती हैं आराम से, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में ऐसी ही अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।